Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। छोटी सी केसर को गाना बहुत पसंद था। उसने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन उसकी आवाज कई आकाश गंगाओं से भी आगे पहुंचेगी। चलिए चलते हैं मशहूर गायिका Kesarbai Kerkar के संगीत के अनोखे सफर पर। सुनते हैं कहानी एक धुन अंतरिक्ष में। Original story A Song in Space, Kesarbai Kerkar by Pratham Books. कहानी लिखी है Neha Singh, चित्रांकन Shubhshree Mathur, हिंदी में अनुवाद Neha Singh। कहानी सुना रही है Asawari Doshi. बच्चों, कहानी के अंत में आपके लिए एक सवाल जरूर होगा और मैं आपके जवाब का इंतजार करूंगी। सा सा रे ग प ध सा सा ध प ग रे ध ध सा ग रे प ग ग रे ध ध सा। छोटी सी केसर दिन रात गाती रहती थी। पंछी, पेड़, सूरज, चांद और सितारे, इन सब के लिए गाने में उसे बड़ा मजा आता था। पर वो सोचती थी कि क्या वे सब उसे सुन भी पा रहे थे? उसे क्या पता था कि एक दिन उसका गाना दुनिया भर में ही नहीं बल्कि एक अंतरिक्ष यान में सफर कर अंतरिक्ष तक भी पहुंच जाएगा। अमेरिका में 1970 के शुरुआती दशक में नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration के खगोल शास्त्रियों और वैज्ञानिकों ने तय किया कि वो एक अंतरिक्ष यान अंतरिक्ष में दो तारों के बीच की जगह यानी अंतरतारकीय जगह पर भेजेंगे। ये जगह हमारे सौरमंडल से भी कहीं आगे है। इस अंतरिक्ष यान का नाम Voyager रखा गया। खगोल शास्त्री और वैज्ञानिक कार्ल सेगन ने अपने साथियों से पूछा, क्या हो अगर हमारा Voyager किसी दूसरे ग्रह के प्राणी से टकरा जाए? हमें उनके लिए कोई तोहफा जरूर भेजना चाहिए। एक ऐसा गोल्डन रिकॉर्ड जिसमें पृथ्वी के सबसे अनोखे दृश्य और आवाजें कैद हो। वे खुद ही बोल उठे, महीनों तक कार्ल और उनके वैज्ञानिक और संगीतकार साथियों ने बिना रुके, बिना थके रिकॉर्ड बनाने में दिन रात एक किया। उस रिकॉर्ड में क्या क्या था? बहती हवा की आवाज़, बारिश की टिप टिप, बादलों की उमड़ घुमड़, पचपन भाषाओं में अभिवादन, कदमों की आहटें, हँसी के ठहाके, व्हेल की सीटी, बच्चों की किलकारियाँ, पंछियों का चहचहाना, कुत्तों का भौंकना, बिल्लियों की म्याऊं और संगीत। दुनिया भर के तीस अलग अलग कलाकारों का। संगीत प्रेमी रॉबर्ट ई ब्राउन ने कार्ल को हिंदुस्तान की एक नायाब आवाज़ के बारे में बताया। उनका नाम Kesarbai Kerkar है और उनकी आवाज़ रूहानी, रॉबर्ट ने कहा। पर अफसोस कि केसर ने 1965 में ही सार्वजनिक गायन छोड़ दिया था। उनके कार्यक्रमों में तो फोटोग्राफी, रिकॉर्डिंग, माइक और यहाँ तक कि खांसने तक की भी मनाही थी। अब जिस गायिका को रिकॉर्डिंग से ही परहेज हो, उनका गाना मिल पाना तो नामुमकिन सा लग रहा था। पर रिकॉर्ड के निर्माता एन ड्रियान इतनी आसानी से हार कहाँ मानने वाली थी। एन के समूह ने केसर की आवाज़ के लिए गाने की सभी दुकानें छान मारी। संगीत प्रेमियों और संगीत बनाने वाली कंपनियों से गुहार लगाई। आखिर न्यूयॉर्क में उन्हें Kesarbai Kerkar का धूल में सना एक रिकॉर्ड मिल ही गया, वो भी एक हिंदुस्तानी किराने की दुकान के गोदाम में। गोल्डन रिकॉर्ड 1977 में बनकर तैयार हो गया। इसमें हिंदुस्तान से केवल एक बंदिश थी, जात कहाँ हो अकेली ओ गोरी। ग्यारह साल की केसर ने 1903 में अपना जन्म स्थान गोवा का छोटा सा गाँव केरी छोड़ दिया था। उस वक्त हिंदुस्तान पर अंग्रेजों का राज था और गोवा पर पुर्तगालियों का। एक अच्छे गुरु की तलाश में वो अपनी माँ के साथ जगह जगह फिरती रही। इस तलाश में वो पहुँची मुंबई, जिसे तब बॉम्बे कहते थे, जहाँ बहुत से संगीतकार रहते थे। सा सा ध प ग रे सा रे ग प ग ध प ग। जल्द ही वो जयपुर अतरौली घराने के उस्ताद अलादिया खां से तालीम लेने लगी। वो उन्हें दिन में सोलह सोलह घंटे संगीत सिखाते थे। उस्ताद जी इससे पहले कभी लड़कियों को संगीत नहीं सिखाते थे, पर केसर को गाते सुन उन्होंने अपना दस्तूर बदल दिया। केसर ने तय किया कि वो शास्त्रीय संगीत के सबसे मुश्किल रूप ख्याल गायिका बनेगी। उस वक्त तक केवल पुरुष ही दर्शकों के सामने ख्याल गाया करते थे, यानी कि ख्याल।
उस वक्त के शास्त्रीय गायन के सारे नियम केसर ने तोड़ दिए थे। वो महफिलों, कार्यक्रमों में बैठकर गाती थी, वो भी पालथी मारकर। उस समय गायिकाओं का पालथी मारकर गाना बुरा माना जाता था, पर केसर का कहना था कि ऐसे बैठकर गाने से उन्हें अपनी सांस पर ज़्यादा नियंत्रण मिलता था। उन्होंने महलों में गाया, बैठकों में गाया, बगीचों में गाया और संगीत समारोहों में गाया। केसर कभी पहले से ही नहीं बताती थी कि आज वो कौन सा राग गाने वाली है। जिन्हें मालूम है वो जान ही जाएँगे, जो नहीं जान पाएँगे उन्हें बताकर भी क्या फ़ायदा, है ना? वो हंसती। केसर की आवाज़ सभी को मंत्रमुग्ध कर देती थी, लेकिन पैंतीस साल गाने के बाद केसर की आवाज़ बीच सभा में गाते गाते टूटने कांपने लगी। आज से मैं दर्शकों के सामने कभी नहीं गाऊँगी, उन्होंने घोषणा की। सन 1977 में Voyager ने अंतरिक्ष का सफ़र शुरू किया। उसी साल केसर ने अपनी आखिरी सांस ली। उनका गाना अंतरिक्ष में हमेशा हमेशा के लिए सुनाई देता रहेगा। छोटी सी केसर को कहाँ पता था कि उसकी आवाज़ पृथ्वी और इस पृथ्वी क्या इससे भी कहीं आगे सुनाई देगी। उसे तो बस ये पता था कि उसे गाना अच्छा लगता है।
ग प ध सा रे सा ध प सा प ध प ग रे सा।
तो अब है सवाल की बारी। बच्चों, आप बताइए, आप किसी शास्त्रीय संगीत कलाकार का नाम जानते हो, भले वो गायक हो या वादक हो? अगर आप जानते हो तो वो नाम आप मुझे ज़रूर Email करके लिख भेजिए। Email आईडी तो आपको पता ही है, contact.booksthatspeak@gmail.com। मैं आपके Email का ज़रूर इंतज़ार करूंगी। तो और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।